Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास इलेवेंथ के हॉर्नबिल बुक से discovering Tut the saga continues पढ़ेंगे तो आइए स्टार्ट करते हैं। तुतांकामोन, और ये नाम बहुत प्रसिद्ध था। ये इसलिए प्रसिद्ध था क्योंकि जो फेराओ डायनेस्टी था, उस डायनेस्टी के ये लास्ट लीडर थे। जब ये यंग थे, उसी दौरान इनकी मृत्यु हो गई। कुछ लोगों के हिसाब से ये मानना था कि उनका मृत्यु मर्डर था। 1922 के आसपास एक आर्कियोलॉजिस्ट थे जिसका नाम हावर्ड कार्टर था, वो इनके टोम को एक्सपोज किए। 80 साल बाद उनके उस बॉडी को सिटी स्कैन के लिए ले जाया गया, ताकि ये जो मिस्ट्री है कि आखिर में इनकी मृत्यु कैसे हुई, उस चीज के बारे में पता लगाया जा सके या फिर वो मिस्ट्री को सॉल्व किया जा सके। फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन करके जो मिस्ट्री था उसको सॉल्व करने का प्रयास किंग टुट के मरने के 80 साल बाद स्टार्ट हुआ। उनके पिता या उनके दादा जो एमन होटेप थ्री थे, वो बहुत पावरफुल राजा थे और वो 40 साल तक राज किए। उनका एक बेटा था एमन होटेप फोर, जो कि जब सिंहासन पे बैठा तो जिस समय वो उस गद्दी का करता धरता बना, वो समय उस डायनेस्टी का सबसे स्ट्रेंजेस्ट पीरियड माना गया, क्योंकि इतना स्ट्रेंजेस्ट कार्य उसके माध्यम से हुआ कि वैसा इजिप्ट में कभी हुआ ही नहीं। उसका नाम बदला अखेंटेन हुआ, जिसका मतलब ये था सर्वेंट ऑफ एथेंस। उसने अपना रिलीजियस कैपिटल थेब्स से चेंज करके अमरना किया। फिर उसके बाद वो अमन पे अटैक किया। अमन एक गॉड के रूप में है, और उसके बाद उसने जितने भी अमन के इमेजेस थे उन सबको उसने डिस्ट्रॉय कर दिया। जितने भी टेम्पल्स थे उन सब टेम्पल्स को भी बंद कर दिया। दूसरा मिस्टीरियस रूलर जो था जिसने उसको थ्रीव किया और बहुत जल्दी मर गया। और ये जो किंग टुट है वो राजगद्दी पे नौ साल के लिए बैठा और नौ साल रूल किया। जब किंग टुट की बॉडी फाइंड की गई तो आपको पता होगा कि जब इजिप्ट की बात आ गई तो जो बॉडी मृतक लोगों की होती है उसको मम्मी बना दिया जाता है, सब पट्टी वट्टी से बांध के और उसको ताबूत में भर दिया जाता है। तो जिस समय टुट का बॉडी मिला उसमें बहुत सारा सोना और बहुत सारा खजाना था। जो आर्कियोलॉजिस्ट की बात हम लोगों ने कहा, कार्टर बहुत साल बाद उसे ये चीज प्राप्त हुआ। जो खजाना मिला था उस पे कार्टर ने बहुत सारा रिसर्च किया और उसने प्लान किया कि और एक आध बॉक्स जो आसपास है उसको भी चेक किया जाना चाहिए, क्योंकि उस टॉम्ब के अंदर जितने भी अलग अलग जगहों पे खजाने रखे हुए थे वो पहले ही मिसप्लेस्ड हो गए थे। उनका जो टॉम था वो पत्थर काट के बनाया गया था, 26 फीट ग्राउंड से नीचे था और उस टॉम के अंदर जो वॉल था उस पे अलग अलग प्रकार की पेंटिंग्स भी थी। जब उनका ताबूत खुलता है तो उसमें बहुत सारे चीज मिलते हैं, जैसे अंगूठी हुआ, मतलब गोल्डन चीज बहुत ज्यादा मिला, पत्ते वत्ते भी मिले उसमें। और इससे ये पता चल रहा था कि जिस समय टुट की बॉडी दफनाई गई वो मार्च या अप्रैल का मौसम था, क्योंकि उसमें कुछ पत्ते मिले थे। उसी में एक कॉफिन था, ताबूत, जो कि कार्टर को ट्रबलसम लगा। जो गम यूज किया गया था टुट को नीचे पेस्ट करने के लिए, उसके नीचे वो क्या देखता है कि वो भी सॉलिड गोल्ड का बना हुआ है। कॉफिन जो था वो उसके अंदर जो गम था ना, वो इस तरीके से इनके बॉडी को पकड़ के रखा हुआ था कि ये सबके लिए इम्पॉसिबल हो गया कि किस तरीके से टुट के बॉडी को डिस्प्लेस किया जाए। क्योंकि जहां पे वो लोग थे वहां पे धूप बहुत ज्यादा तेज था और उन्होंने सोचा कि इस बॉक्स को बाहर रख दिया जाए और कई घंटों बाद इसको खोला जाएगा तो ये आसानी से काम कर जाएगा। लेकिन ये भी सारी चीजें कार्टर के लिए काम नहीं किया। अंततः क्या होता है, छेनी और हथौड़ी के माध्यम से उसने उनके बॉडी को, उस कैफिन को थोड़ा अलग अलग किया। कार्टर को ऐसा लगता है कि उसके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है, अब मम्मी को छोटे छोटे पीस में काटा जाना चाहिए, क्योंकि उनका मानना था कि अगर ये जो कैफिन है अगर थीव्स को मिल जाता, चोरों को मिल जाता, तो ये चीज वो कर लेते और जितना भी खजाना जहाँ पे है उसको सब चुरा ले जाते हैं। उन लोगों के लिए कोई बड़ी बात नहीं रहती कि टूट के लिम्स को वो अलग अलग हिस्सों में काट दे और उसके बाद सोना निकाल के लेके चले जाए। लेकिन इनको भी रिसर्च करना था, तो उनका एक आदमी था, वो अब धीरे धीरे क्या करने लगा कि मम्मी के हेड को रिमूव किया, हर जॉइंट को कट किया और उसके बाद बहुत सारे प्रोसेसेस के बाद उस बॉडी को उस कैफिन से बाहर निकाला गया और उसके बाद उस कटे हुए बॉडी को एक सैंड के लेयर पे रखा गया। उस वुडन बॉक्स का कुछ हिस्सा रखते हुए उसको सही जगह पे ले जाके रख देते हैं। बाद में 2009 की जनवरी में टूट की बॉडी सीटी स्कैन के लिए ले जाई गई और उस दौरान 100 से अधिक फोटोज एक्सरे की चाहिए थी ताकि थ्री इमेज जनरेट किया जा सके। उस रात स्कैन के बाद जो वर्कमैन थे उस टॉम से एक बॉक्स में उसके बॉडी को पास किए और उसके बाद रैंप के माध्यम से, सीढ़ी के माध्यम से वो गए और बॉडी को लिफ्ट किए एक हाइड्रोलिक ट्रेलर पे जो कि स्कैनर को होल्ड किया हुआ था और टूट के बॉडी को स्कैन कर रहा था। अब अचानक से क्या हुआ कि स्कैनर रुक गया, काम करना बंद कर दिया, जिसकी वजह से सिटी स्कैन स्टॉप हो गया। बहुत सारे फैंस को यूज किया गया और किसी भी तरह कोई ना कोई जुगाड़ करके स्कैन को कंप्लीट किया गया और तीन घंटे बाद वे लोग उसके बॉडी को उस टॉम में वापस ट्रांसफर कर दिए, जहां पे अभी भी वो बॉडी शांति से रेस्ट कर रहा है। और यहाँ पे आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.